दोस्तों, यहाँ पे YES BANK शेयर की तरफ से बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। अभी आज के दिन देखिए, भले ही आप लोगों को यहाँ पे 0.75 परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही हो, लेकिन लॉन्ग टर्म में दोस्तों कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए पॉजिटिव इंपैक्ट डालते हुए जरूर नजर आएगी ये न्यूज़, और YES BANK के शेयर्स को यहाँ पे इंक्रीज करने में भी काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित करने वाली है। क्योंकि आज की जो न्यूज़ निकल के आ रही है दोस्तों, कहीं ना कहीं YES BANK के जो कंपनी के रिजल्ट या फिर जो कंपनी के प्रॉफिट या लॉस के नंबर्स है उस पर इफेक्ट डालते हुए नजर आएंगी। चलिए मैं आप लोगों का समय ज़्यादा वेस्ट नहीं करूंगा, सीधे मैं न्यूज़ के ऊपर लेके चलूंगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पे एक चीज़ और दिखाना चाहता हूँ। अगर आप देखेंगे, भले ही आप लोगों को 0.75 परसेंट की गिरावट देखने को मिली, उसके बावजूद अगर आप 14 मई को यहाँ पे डाटा उठा के देखेंगे तो 4.56 करोड़ का यहाँ पे दोस्तों 4.56 करोड़ के शेयर्स की डिलीवरी यहाँ पे उठाई गई, जो कि टोटल ट्रेडेड वॉल्यूम में से बात कर ली जाए तो 41.89 परसेंटेज की डिलीवरी आप लोगों को उठाते हुए नजर आई यहाँ पे शेयर होल्डर्स। तो चलिए अभी ज्यादा मैं आप लोगों का समय वेस्ट नहीं करता हूं, डायरेक्ट न्यूज पे लेके चलता हूं। देख सकते हैं YES BANK की तरफ से बहुत बड़ी न्यूज निकल के आ रही है। अभी आप देख सकते हैं Yes Bank to sell property of Magnum Solution for recovery of 345 crore. तो बेसिकली यहाँ पे YES BANK ने मैग्नम सोल्यूशन के दोस्तों एक प्रॉपर्टी को सेल किया है, जिससे उन्होंने अपने कर्ज को, मतलब जो उन्होंने कर्ज दिया था उससे 345 करोड़ रुपए यहाँ पे YES BANK ने उस वसूला हुआ है। देखिए यहाँ पे भारत मतलब जो गवर्नमेंट है, अपनी इंडियन गवर्नमेंट है, वो भी बोल रही है YES BANK, और यहाँ पे एसबीआई का भी हाथ है YES BANK के ऊपर। तो बेसिकली यहाँ पे YES BANK के अंदर जो भी इमूवेबल एसेट्स पड़े हुए हैं दोस्तों, तो YES BANK उन सभी इमूवेबल एसेट्स को यहाँ पे सेल करके अपने पैसे को रिकवर करने की कोशिश कर रही है। जैसे कि अभी आप लोगों को पता ही है, मैग्नम सोल्यूशन ने यहाँ पे कुछ पैसे उधार लिए थे YES BANK से, एक तरीके से लोन के रूप में पैसे लिए थे, बट यहाँ पे मैग्नम सोल्यूशन YES BANK को यहाँ पे वो, वो पैसे चुकता नहीं कर पाया, जिसकी वजह से यहाँ पे YES BANK ने अपने पैसे को निकालने के लिए मैग्नम सोल्यूशन की एक प्रॉपर्टी को सेल कर दिया, जिसकी यहाँ पे अगर रेट की बात कर ली जाए तो इंडियन करेंसी में आप लोगों को 345 करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रहा है। तो इसी चीज के बारे में यहाँ पे पूरा आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिल रहा है दोस्तों। और यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज और बता दूं, यहाँ पे इस न्यूज के बाद अगर आ, आप लोग देखेंगे तो भले ही आप लोगों को यहाँ पे गिरावट देखने को मिली होगी, बट लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों कहीं ना कहीं ये नंबर जो प्रॉफिट आ रहे हैं 345 करोड़ जो YES BANK के बैंक में फंडामेंटली यहाँ पे जो जुड़े हैं, ये नंबर कहीं ना कहीं आगे आने वाले रिजल्ट में आप लोगों को इसका इंपैक्ट पड़ता हुआ जरूर नजर आएगा। अगर प्रमोटर्स की बात कर ली जाए YES BANK के अंदर, तो आप देख सकते हैं एक भी शेयर्स यहाँ पे प्रमोटर्स के पास आप लोगों को देखने को नहीं मिल रहे हैं YES BANK के अंदर। वहीं पे एफआईएस की बात कर ली जाए तो 13.77 परसेंटेज का स्टेक यहाँ पे एफआईएस के पास देखने को मिल रहा है। डीआईएस की बात बात कर ली जाए तो 46.71 परसेंट की आप लोगों को डीआईएस के पास देखने को मिल रही है। वहीं पे अगर पब्लिक की बात कर ली जाए तो दोस्तों आप लोगों को 39.52 परसेंट का स्टॉक यहाँ पे शेयर्स का परसेंटेज यहाँ पे आप लोगों को पब्लिक के पास देखने को मिल रही है। तो नो डाउट यहाँ पे दोस्तों डीआईएस और पब्लिक के पास ज़्यादा शेयर्स हैं और डेफिनेटली अभी देखिए भले ही YES BANK का क्वार्टर फोर का रिजल्ट यहाँ पे आप लोगों को नेगेटिव में आते हुए नजर आए हों, लेकिन यहाँ पे जब YES BANK के सीईओ से पूछा गया कि भाई आप लोगों के क्वार्टर फोर के रिजल्ट इतने ज़्यादा बेकार क्यों रहे, तो उन्होंने बताया कि भाई उन्होंने कुछ पैसों को यहाँ पे प्रोविजनिंग में डाल दिए, जिसकी वजह से कंपनी को अगर इन फ्यूचर आप बड़ा लॉस होता है तो कंपनी उन पैसों को यूज करके यहाँ पे अपने लॉस को रिकवर कर सकती है। तो कहीं ना कहीं कंपनी ये सोच के चल रही है कि आगे लॉन्ग टर्म सस्टेन करने के लिए दोस्तों पूरी तैयारी कर रही है। तो ये नो डाउट दोस्तों आने वाले लॉन्ग टर्म में आप लोगों को ये एक अच्छा परफॉर्म। तो दोस्तों I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अब हम आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।